सो नेक्ट कमांद जो में स्टार्ट करने वाल हुग है वीध हमने एकпод्meो क्ष्टूर्लांट का बंग फॉगस करेंगे एक सवीप कलें एक में कलाता में प्रोफाइल और दूसरा कलाता हि पास हमारा होता है जो सेंटर कर्व होगा हमारा सेंटर लाइन करेंगे पाथ ओपन या क्लोज दोनों चीज़ें हो सकती है लेकिन होना उसे पॉलिलाइन ये स्पेशल लाइन में ही चाहिए ठीक है बट स्वीप करने से पहले हम कंसेट समझ देते हैं क्या करता है तो उसके लिए जैसे कि मानलो म आपको एक अब जैसे आप देख रहे हैं इनका क्रॉस सेक्षिन जो होगा अगर यह इसको मैं बेंट जरके कहीं पर रख दूँ तो जैसे कि इसका देखो गया आप यह कैसा शेप हैंदा से यह वाला शेप स्कॉयर है यह स्कॉयर है रखेंगल है सो हमारे क्रॉस सेक्षिन क्या होते हैं जैसे कि हमारे कोई भी अलिमेंट होता है जैसे आप इसमें देख सकते हो यह हमारा एक एस कर्व बना हुआ है ठीक है पाइप से इसको मैं कहीं से भी कट करूं तो यह शेप कैसा लेगा हमारा ठीक है अब यहां पर देखो यह डक्त है हमारी इसको मैं कहीं से भी कट करूं तो यह कैसा सेक्षिन लेगा इसी तरीके से यह वाली डक्त जोगी यह कैसा लेगी ओवल शेप लेगी यह सर्कॉलर लेगी यह इस बायर शेप होगी तो इन डाइप के ऐलिमेंट को बनाने के हम स्विप कमांड का यूज ़ी अब पहले मैं बतायता हैं किसे एपलाई करना है उसके लिए आपको दो चीज़े पड़ेगी जो भी शेक कहीं उसका सेंटर लाइन पाथ कैसा है और उसका cross section कैसा होने वाला है so मैं अगर अपने वह he मानदोगे आपके एक जिन कहते खरो Grade कहें तो कमिना स्टेरिंग के लिए मैंने सर्किल लिया सर्किल को साइज दे दिया मैंने 150 mm का रेडियस दे दिया अब यह राउंड अलिमेंट होगा जिसको हम फकड़ते हैं स्टेरिंग का अब इसका जो क्रॉस अब इस सर्किल प्रोफाइल को मुझे जो नीचे वाला सर्किल है इसके ऊपर क्या गरना है पूरा फॉलो गरवाना है तो मैंने अपना व्यू बदला अब कमांड पर गए कमांड क्या थी पहले प्रोफाइल दी एंटर किया फिर पाथ को सेलक किया जैसे पाथ को सेलक किस तरीक का शेप आगया आप यहां से कंचेप्चल व्यू पर आओगे तो देखो उस प्रोफाइल को उसने क्या उस पाथ के ऊपर फॉलो गरवा दिया इसको बनाने के लिए हमने स्वीप कमा इसक्ते हैं यहां पर मैंने संद्वीप करते हैं यहां मैंने फ्रीम्马 यहां मैंने फ्लिट किया ही नहीं अब पाइप है तो पाइप का जो क्रॉस सेक्षन होगा कैसा होगा तो मैंने सर्कल बना है सिंट है क्या डिया देदिया हंड्रेट का चोटा पड़ना है तो पाइप को अंदर से हमें क्या करना है तो मैंने क्या क्या जितने तिकषन रखनी थे सब्सक्राइब करें अब इन दोनों को मुझे इसके आपर मैं किस प्रवाण में जाऊंगा यू डॉफल इट फ्रीपंट या प्रोफाइल सेलेक कर यह हमने दोनों स्केच को स्केच कर दिया प्रोफाइल अगर यह लाइन अलग-अलग होती तो हर एक लाइन पर अलग-अलग सर्किल बना करना पड़ता लेकिन मुझे पूरे पर स्वीप करवाना था मैंने क्या था इनको जॉइन गल लिया था और अब इसके अपर स्वीप करवा दिया मैं इसी तरीके से मुझे डक्ट बना लिए तो मैं क्या करूँगा रेक्टेंगल शेप लिया मैंने उस रेक्टेंगल को अफसेट कर दिया अंदर की तरह क्या कर सकते हैं जो शेप में लगता है कि वह एक ही प्रोफाइल मैंनर में फॉलो हो रहा है तो महाँ पर क्या लगा सकते हैं स्वीप कमांड खिक है इसका यूज अप आप हैंड्रेल हो गएरा जो है आप उनको डिजाइन करने के लिए बालकनी में हमारी रेलिंग होती है उसके लिए भी हम इसका यूज कर सकता है तानी समरत यारज या घर में आपने देखा होगा चारा तरफ कॉर्णि होती है च्छतों पर देखा है नहीं या पता ही नहीं क्या होती है इस अब यह बता रहा हूं यह देखने है इस कॉर्णि करनाश केने की सावरा ही यह करनेश डिजाइब किससे बना सकते है एक बार यह बना यह बना यह में चाहिए उली लाइन से पास बना खरकर दिया आगर wait हाँ आप क्या चीज पूछने हैं आपको तरेगा शिर्ट के लिए स्पेशन लाइंग लिए अब वायर के लिए हमने क्या किया बन गया अब क्या किया स्ट्वीप एंटर किया पहला प्रोफाइल एंटर फिर पाथ स्पेशल लाइन है थोड़ा सा टाइम लेगा हो गया तया है हैंडल देखिए होंगे आपने हैंडल को भी हम स्वीप कमांड से असानी से बना सकते हैं ठीक है अच्छी बात है और बनाता है लेकिन और शॉप्टर जोता है मैं बिलकुल उसे एक्ज़क पॉंट पर बनाना परता है लेकिन अप उसको पात कि सेंट्रल एंट एंटेंजनसी के अज़ा आप से फॉलोग यह अच्छी बात है अब आप इसको चेंग भी गरदद पर हो हाल posición आप सेवाट सब지 मालग सेलिए ऒखां कि कर दरता है अब इसी ततरीक है सा आप क्या क्या करते हो अगर आपने आपने कहिंट एनला थे आपने ऴृ suspects और अथैंट si pennaly तर जाके आपका उठाम होगा ठीक है तो आज इतने हैं रखते हैं कल आप लोग पहले लियाउट बना के लिखे आई है तो इसके आगे क्राव साथ करें